एक स्टेप होता है, हम उसके अकॉर्डिंगली चलेंगे, ठीक है। किसी में हो सकता है भाई एट हो, नाइन हो, बाकी ये सवाल मिल जाएगा तो उसके अकॉर्डिंगली कर लेते हैं। सिर्फ हम सीखेंगे इसमें contract account. हमारा बड़ा सिंपल सा अकाउंट है जिसका नाम है contract account और वही सीख रहे हैं हम। Contract account particular amount, ठीक है। चलिए हम क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। कहता है नहीं विजुअल है सर, जब हमारे पास जगह है तो हम बड़ा बड़ा कर लेते हैं इसको, है ना। चलिए अब दिख रहा होगा आपको क्वेश्चन। क्या कहता है सवाल में, a company undertook a contract large building complex, एक कॉम्प्लेक्स बनाने का ठेकेदारी ले ली। द कंस्ट्रक्शन वर्क कमेंस्ड एक अप्रैल 2006 को। The following available are year ended. आपको गिवन है मार्च के महीने का कुछ थर्टी फर्स्ट मार्च का इंफॉर्मेशन। कहता है सर थाउजेंड्स में सारी डिजिट है, तो हम भी लिख देते हैं कि हम भी तुम्हें बताएँगे किसमें है, थाउजेंड में है, ठीक है ना। हमने भी ऊपर डाल दिया थाउजेंड में है, यानी अब इसका काम इररेलेवेंट हो गया। लेकिन एक पॉइंट मजेदार है इसमें, वो देखेंगे। कहता है sir contract price, contract price पैंतीस हजार रुपए, तो अब हम हजारों में पढ़ लेंगे इसको, है ना। तो पैंतीस हजार, वर्क सर्टिफाइड बीस हजार, तो वर्क सर्टिफाइड इधर लिखते हैं ना डब्ल्यू आई पी, और इसके अंदर लिखा जाता है सर, इसके अंदर लिखा जाता है क्या, वर्क सर्टिफाइड, और वर्क, और वर्क सर्टिफाइड बोल दिया दो हजार, मैं अंदर ही लिख लेता हूं दो हजार बीस है। चलिए एक जीरो और बढ़ा देते हैं। प्रोग्रेस पेमेंट रिसीव, इसका मतलब sir cash receive, cash receive कितना बता दिया पंद्रह हजार। मटीरियल इशू टू साइट पिछहत्तर सौ रुपए का मटीरियल, तो सर मटीरियल जो इशू एट साइट किया है तो इस साइड आ जाएगा to material, to material, to material कितने, सेवेंटी फाइव हंड्रेड, ठीक है। इसके बाद कहता है plant and machinery, sorry planning and estimation cost, मतलब जब हम इसको बना रहे थे तो किसी ने भैया मेरे लिए मैनेजमेंट का काम किया होगा, प्लानिंग करके दिखाया होगा, उसका खर्चा। Planning and estimation cost, planning and estimation cost कितने? एक हजार रुपए। चलिए सर ये भी पढ़ लिया हमने, ये भी पढ़ लिया। Direct wages, okay sir, direct wages कितने? चार हजार। इसके बाद मटीरियल रिटर्न, सर रिटर्न कर दिया बाय में आ जाएगा, बाय रिटर्न, बाय रिटर्न दो सौ पचास। प्लांट हायर चार्ज, तो सर प्लांट हायर चार्ज क्या होता है? किराए पे लिया होगा प्लांट, उसका वो भी मेरे लिए खर्चा है। Plant hire charge, plant hire charge सत्रह सौ पचास रुपए। वेजेस, ये क्या है, थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया, एक बार देख के बताइए। हाँ, वेजेस, वेजेस रिलेटेड है, ये थोड़ा सा भैया गलत हो गया मिसप्रिंट, ये रिलेटेड है, मैं काले पेन से लिख देता हूं, ये रिलेटेड है। ओहो, तो वेजेस रिलेटेड कॉस्ट है सर ये, तो वेजेस रिलेटेड कॉस्ट है तो यहीं आएगा। वेजेस कितना है? पाँच सौ रुपये का। सर ऊपर भी वेजेस क्या करें, दो दो वेजेस दे रखा है तो लिखेंगे। Site office cost, site office cost क्या होता है कि जब कभी भी हम ऑफिस वगैरह बनाते हैं ना ऑफिस, तो उस ऑफिस में हम एक अपने रहने के लिए भी घर बनाते हैं ताकि हम उस साइट की निगरानी कर पाएँ, उसे बोलते हैं साइट खर्चा। तो साइट का मतलब क्या होता है, एक साइट भी समझिए, जैसे मेरे ना बहुत सारे साइट चल रहे होते हैं कॉन्ट्रैक्टर के, मेरा मान लेते हैं पीतमपुरा में काम चल रहा है, रोहिणी में काम चल रहा है और लक्ष्मी नगर में काम चल रहा है, इतने सारे जगह। तो मैं बोलूँगा मेरा साइट, साइट वन पे काम चल रहा है, साइट टू पे काम चल रहा है, साइट थ्री पे। तो हर contract को हम क्या नाम दे देते हैं, एक साइट बोल देते हैं। तो कहता है साइट ऑफिस कॉस्ट, तो भैया हमारा साइट ऑफिस कॉस्ट है तो खर्चा है site office cost, site office cost कितने का है, six seventy eight. Head office expense, head office expense, expense appropriated बोलता है हेड ऑफिस का खर्चा हुआ, लेकिन अप्रोप्रिएटेड का मतलब यहीं का खर्चा है वो। हेड ऑफिस कितने हैं, तीन सौ पिछहत्तर रुपए। आगे कहता है डायरेक्ट एक्सपेंस, सर यहीं का डायरेक्ट एक्सपेंस होगा। डायरेक्ट एक्सपेंस कितने? 902। इसमें डायरेक्ट इनडायरेक्ट नहीं चलेगा, सब आ जाएगा। वर्क नॉट सर्टिफाइड एक सौ उनचास, ठीक है। आगे देखते हैं, गंभीर बातें बोली गई है, उसको हम पढ़ लेते हैं। कहता है the contract on plant which originally costed twenty lakh. कहता है भैया एक प्लांट भी हमने इसमें यूज किया है और उस प्लांट का कीमत है बीस लाख। तो सर अगर आप बीस लाख कह रहे हो ना, तो तीन बीस लाख एक जीरो, तो बीस लाख कह रहे हो तो तीन जीरो तो वैसे कट मार दो सर, क्योंकि हम तो लाखों में खेल रहे हैं और तीन जीरो ले ही रहे हैं, तो इसका मतलब प्लांट कितने का है? दो हजार का, बीस लाख का। पहले इस ये समझ में आया, क्योंकि तीन जीरो तो कट मार दिया हमने, पहले ही तीन जीरो लिख रखा है। Has been continuously use to the contract throughout the year, तो सर यूज कर रहे हो आप, तो लो जी मैंने प्लांट भी लिख दिया और प्लांट मैं लिखूँगा अब यहाँ पे दो हजार का, दो हजार का। कहता है the residual value of plant after five year life expected five lakh. कहता है पांच साल बाद इसकी लाइफ होगी पांच लाख रुपए, दो मिनट, इसकी लाइफ होगी पांच लाख रुपए residual value. Straight line method of depreciation is use, straight line method depreciation use. Okay, straight line method कैसे लगता है sir? Depreciation is equal to cost, cost कितनी है हमारी? दो हजार रुपए या बीस लाख भी बोल लो कोई फर्क नहीं पड़ता, माइनस पांच लाख का मतलब सर पांच सौ रुपए, पांच हजार का मतलब पांच सौ, तीन जीरो काट दोगे ना आप, डिवाइडेड बाय फाइव, तो कितने बनेंगे? पंद्रह, तीन सौ रुपए। इसका मतलब तीन सौ डेप्रीशिएशन लगने के बाद, तीन सौ डेप्रीशिएशन लगने के बाद बाय साइड में प्लांट का जो कॉस्ट आएगा क्लोजिंग का, वो आएगा सर दो हजार में से तीन सौ माइनस करके सत्रह सौ। जो बच्चे पहली क्लास ले रहे होंगे उनको लग रहा होगा सर क्या छोटी छोटी बातें बता रहे हो इतने डिटेल में, तो सत्रह सौ, ठीक है। आगे की कहानी पढ़ते हैं। कहता है एज ऑन इकतीस March direct wages due and payable दो लाख सत्तर हजार। सर दो लाख सत्तर हजार का भी वेजेस नहीं दिया? जी हाँ, लेकिन तीन जीरो कट कर देंगे, तीन जीरो कट कर देंगे, तो मैं यहां लिख दूंगा to outstanding wages, to outstanding wages पांच सौ और दो सौ सत्तर, दो सौ सत्तर, तो मैं यहां पे लिखने वाला हूं सात सौ सत्तर, सात सौ सत्तर। आगे आ जाते हैं, एंड मटीरियल साइट वर दो लाख, ओके मटीरियल भी साइड में बताओ कितना लिखें, जवाब दे दो सभी बच्चे कमेंट में, मटीरियल कितना लिखना चाहिए, मटीरियल कितना रखना चाहिए? आर यू लाइक दीपक, बताइए कितना लिखना चाहिए।
बच्चों ने बता दिया सर मटेरियल दो सौ रुपये लिखना चाहिए, बिल्कुल सही जवाब है दो सौ, और ये दो सौ लिख लिया। Prepare the contract account for the year ended इकतीस मार्च, उसी के लिए बना रहे हैं। Show calculation profit and loss, तो वो तो रूल लगा के निकालेंगे। तो बस खत्म हो गया सवाल, मान लो आप खत्म हो गया सवाल। फटाफट कितना आ जाएगा, इक्कीस सौ उनचास, इक्कीस सौ ही आएगा ना, नहीं ये आएगा दो हजार, two zero one four nine. जल्दी जल्दी कैलकुलेट करके बता दो, खत्म कर दे इस सवाल को, जल्दी जल्दी कैलकुलेट करके बता दो। Two zero one four nine plus दो सौ पचास प्लस सत्रह सौ प्लस दो सौ, ये आ गया triple two, triple two double nine, एक रुपए से कम रह गया। माइनस पिछहत्तर सौ माइनस एक हज़ार माइनस चार हज़ार माइनस सत्रह सौ पचास, सिक्स सेवन एट और दो हज़ार, तैंतीस सौ चौबीस, तैंतीस सौ चौबीस। व्हाट इज सरप्लस, ये क्या है सरप्लस। अब रूल लगाओ सर, कितना काम कंप्लीट हुआ, रूल वही और वैसे ही रूल लगाएंगे। क्या रूल लगाएंगे, कहाँ लिखे कहाँ लिखे, थोड़ा जगह बना लेते हैं, ठीक है। इसको मिटा दिया जाए सर, इसको मिटा भी दे तो कोई फर्क नहीं पड़ता, आप लोगों को सभी को रिकॉर्डिंग तो मिलेगी वीडियो की। तो सर रूल लगाते हैं यहाँ, सर क्या रूल लगेगा, अब पहले तो निकाले परसेंटेज कंप्लीशन। परसेंटेज कंप्लीशन कैसे होता है, होता है वर्क सर्टिफाइड, कितना है सर बीस हजार। contract price कितने का लिया था contract, contract price पैंतीस हजार, पैंतीस हजार इंटू में हंड्रेड, तो बीस हजार डिवाइडेड बाय पैंतीस हजार इंटू में हंड्रेड, सर सत्तावन परसेंट। ये लो, तो हमारा रूल नंबर तीसरा कहता है टू बाई थ्री इंटू में सरप्लस जो कि है तैंतीस सौ चौबीस इंटू में, इंटू में कैश रिसीव जो कि सवाल में देता है हमें कैश रिसीव बीस हजार, और बीस हजार के बाद डिवाइडेड बाय पैंतीस हजार, कैश रिसीव पंद्रह हजार है, कैश रिसीव पंद्रह हजार, ये उल्टा पुल्टा हो गया, ये लीजिए कहाँ गया, ओके ये हमारा पीछे चला गया, इसको बैक ले जाना पड़ेगा। हाँ चलिए जाते हैं पीछे, ये लीजिए आ गया, ठीक है, जो लिख रहे थे सब आ गया वापस। तो बच्चे कह रहे हैं कि ये सर गलत लिख दिया आपने, कोई बात नहीं, इसको लिख देते हैं, जगह की थोड़ी कमी है इसलिए।
अलग मार्कर यूज करते हैं, क्लियर दिख जाएगा आपको। सर क्लियर दिख जाएगा। क्या है सर? सर यहाँ पे very very simple, two by three into में तैंतीस चौबीस इंटू में कैश रिसीव पंद्रह हजार divided by work certified दो हजार बीस हजार। इसको सॉल्व करेंगे क्या आएगा? हाँ आठ सौ इकतीस। तो सर आठ सौ इकतीस बस खत्म ही हो गया सवाल तो। तो पहले सबसे पहले बाय सरप्लस, सरप्लस कितना तैंतीस चौबीस, किताब में भी चेक कर लीजिएगा, कई बार कैलकुलेशन गड़बड़ा जाता है हमारा, कई बार गलत हो जाता है कैलकुलेशन। कितने आठ सौ इकतीस और टू टू डब्ल्यू आई पी और रिजर्व, हाँ ग, ये सोलह सौ बासठ आ रहा है। अच्छा दो सौ इंटू नहीं किया, देखो गलत हो गया ना, मैंने इसलिए कहा कैलकुलेशन चेक कर लीजिए, ये मैंने गलत नहीं किया। लेकिन सोलह सौ बासठ, सोलह सौ बासठ, अब बताइए सोलह सौ बासठ माइनस करके क्या आ रहा है? वही आ रहा है सोलह सौ बासठ। और ऐसा मत समझिएगा हर बार वही आएगा, ये इत्तफाकन आ रहा है आपका बाय कोइंसिडेंस। चौबीस। बता दीजिए कितने बच्चों का डाउट है, सभी ने बता दिया था, दिया ने भी बता दिया था सोलह सौ बासठ है, अरब ने भी बता दिया सोलह सौ बासठ है। सर contract price आ गया है, हाँ contract price सोलह सौ बासठ अंशु ने भी बता दिया। सर मटेरियल के बाई साइड में क्यों लिखा? जो मटेरियल हमारा रिटर्न होगा वो बाई में आ जाएगा, जो मटेरियल बचेगा वो भी बाई में आ जाएगा, जो मटेरियल डैमेज होगा वो भी बाई में आ जाएगा। मटेरियल दो सौ रुपये क्यों आया सर? क्योंकि दो लाख था और दो लाख के मैंने तीन जीरो कट कर दिए, क्योंकि तीन जीरो ऊपर से हम हटा के चल रहे हैं, इसलिए वो दो सौ रुपये आ गया। सोलह सौ बासठ। सर ये जीरो क्यों काट किया? क्योंकि सभी फिगर सभी डिजिट कह रहा है ये लैक्स में है, तो अगर मैं पूरा लैक्स में करता ना तो बहुत ज्यादा हो जाता है। इसका मतलब सर ये पैंतीस हजार नहीं है, ये तीन जीरो और लगाऊंगा मैं यहाँ, तो यहाँ कितना होगा साढ़े तीन करोड़। तो हम तो जीरो गिनते गिनते परेशान हो जाएंगे। तो एग्जाम में कर सकते हैं, जब सभी में इतने इतने जीरो हो कट कर दीजिए, ऊपर लिख दीजिए ये लैक्स में चल रहा है, समझ जाएगा एग्जामिनर। चलिए ठीक है, किसी का डाउट है तो आप बताइए फटाफट से।